एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे 34% से 38% DA हो जाने के बाद 2003 से 2016 तक के सभी शिक्षकों का कितना वेतन मिलेगा, कुल वेतन कितना होगा। ये बैनर है मेरा, ये बैनर आप देखकर समझ जाएंगे कि क्या है टॉपिक और किस तरह का वीडियो है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि विभिन्न समाचार पत्रों के माध्यम से आपको जानकारी हो गया होगा कि केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों को 4% बढ़ा दिया है, DA बढ़ाने का ऐलान कर दिया है, फाइनली मोहर लग चुका है। अब 1 जुलाई 2022 से इन सभी कर्मियों को मिलेगा बढ़ा हुआ वेतन। तो आप जान रहे हैं कि जैसे जैसे केंद्र सरकार अपने कर्मचारियों को वेतन बढ़ाती है, उसी तर्ज पर बिहार सरकार यानी अन्य राज्य सरकार भी अपने कर्मियों का वेतन बढ़ाते रहती है, महंगाई भत्ता बढ़ाते रहती है। तो उसी तरह आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि 2003 से 2016 तक के सभी शिक्षकों का कितना होगा वेतन। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन अवश्य दबा दे, नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये बेसिक पे है आपका 24,710, ये आपका मूल वेतन है। 15% वृद्धि के साथ ये आपका मूल वेतन हो गया है। इससे पहले आपका मिलता था 20,240 और 15% मूल वेतन में जब वृद्धि हुआ है उसके बाद आपका 24,710 हो गया है। ये सभी नव प्रशिक्षित शिक्षक का है, चाहे वह 2003 के हो या 2016 के हो या 2010 के हो या 2005 के हो, 7 के हो, सभी नव प्रशिक्षित शिक्षकों का अभी मूल वेतन आपको 24,710 है। जब इंडेक्स और लेवल का बाध्यता लागू किया गया, पत्रांक 19 का जब पत्र निकला उस समय सभी नव प्रशिक्षित शिक्षकों का समान बेसिक पे कर दिया गया, यानी 19,650 कर दिया गया। उसके बाद आपको 20,240 हुआ, उसके बाद 20,850 हुआ और उसके बाद यहाँ पर 15% वृद्धि होने के बाद 24,710 हो गया।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बेसिक पे 24,710 है और डीए यानी जब आपका डीए बढ़ जाएगा, अभी 34% डीए मिल रहा है, लेकिन जब 38% यानी 4% का अनाउंसमेंट बिहार सरकार कर देगी तब सभी नियोजित शिक्षकों का यानी अन्य कर्मचारियों का भी 38% डीए हो जाएगा। उम्मीद किया जा रहा है कि दीपावली के शुभ अवसर पर बिहार सरकार अपने कर्मियों को तोहफा दे सकती है। तो बेसिक पे 24,710 हो गया, वहीं आपका डीए 38% पर 9390 हो गया। ये चारे आपका हो गया। ग्रामीण क्षेत्र के लिए आपका आवास भत्ता हो गया 988 रुपया। हालांकि जो बहुत से ऐसे शिक्षक हैं जो पंचायत में बहाल है वो अब नगर पंचायत में आ सकते हैं। मुख्यालय से जिनका विद्यालय 8 किलोमीटर के एरिया में होगा उनका विद्यालय नगर पंचायत में आ जाएगा, तो उनका वेतन अब बढ़ जाएगा, HRA बढ़ जाएगा। लेकिन फिलहाल ग्रामीण क्षेत्रों के लिए 4% ही है। और मेडिकल 8 आपका मेडिकल हो गया 1000, ग्रॉस पे आपका हो गया 36,088 रुपया। इसमें से आपको 1800 रुपया EPF cut जाता है। बहुत से ऐसे शिक्षक हैं, कभी कभी देखते हैं, कमेंट करते हैं ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में कि 2350 का मैसेज आता है। सरकार बोल रही थी कि 1800 रुपया आपका रहेगा और 1800 रुपया सरकार का अंशदान रहेगा। तो आपको बता दें कि टोटल 3600 रुपया कटता है। 3600 में टोटल आपको हो जाता है आपको 1250 रुपया आपका पेंशन अंशदान हो जाता है और 550 और 1850 टोटल आपको 2350 रुपया का मैसेज आता है जो आपका सेविंग अकाउंट में जमा होता है। तो इस तरह आपका जब आप अपना EPF का गूगल पे अकाउंट बना लेंगे वहाँ पर आपका ये शो करेगा टोटल आपका पेंशन अंशदान और सरकार का जो भी होगा 550 अलग होगा, टोटल इंक्लूड करके आपको दिया होगा नीचे में। तो इस तरह आपका EPF 1800 रुपया कट जाता है और नेट पे इनका कटने के बाद 34,288 होगा। इससे पहले 34% पर आपको इन सभी शिक्षकों को 2003 से 2005, 6 जो भी नव प्रशिक्षित शिक्षक हों सभी का आपको मिलता था 33,288, अभी तक मिल रहा है यही। लेकिन जैसे ही आपका 4% DA बढ़ेगा आपका 1000 रुपया पर मंथ इंक्रीज हो जाएगा, यानी साल का 12,000 रुपया शिक्षकों को बेनिफिट होगा।
तो अब इसके बाद वाले शिक्षक का हम देख लेते हैं। वहीं जिनका मूल वेतन अभी 25,450 है, 25,450 है, उनका 38% DA पर 9671 हो जाएगा। HRA 4% पर 1018 हो जाएगा। वहीं मेडिकल आपका 1000 हो जाएगा। ग्रॉस पे हो जाएगा आपका 37,139 रुपया। EPF कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा 35,339 रुपया टोटल 38% DA पर। इसके बाद वाले का अब हम देख लेते हैं, जिनका मूल वेतन अभी 26,210 है, उनका 38% DA हो जाने के बाद आपको 9,960 रुपया होगा और HRA आवास भत्ता 1048 होगा। मेडिकल आपको 1000 हो जाएगा। ग्रॉस पे आपको 38,210 हो जाएगा और EPF कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा आपको 36,418 रुपया। वहीं इसके बाद जिनका मूल वेतन 27,010 है, वैसे सभी शिक्षकों का 38% DA पर 10,264 हो जाएगा और आपका HRA हो जाएगा 1080, मेडिकल हो जाएगा 1000 और टोटल ग्रॉस पे आपका हो जाएगा 39,354 रुपया। EPF कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा 37,554 रुपया। वहीं जिनका 27,820 मूल वेतन है, उनका 38% DA पर आपको हो जाएगा 10,572 रुपया, HRA हो जाएगा 1113 रुपया और मेडिकल हो जाएगा 1000, टोटल ग्रॉस पे हो जाएगा 40,505 रुपया। EPF कटने के बाद इनके खाते में क्रेडिट होगा 38,705 रुपया। और इसके बाद वाले का हम देख लेते हैं, जिनका 28,660 है। परसेंटेज शिक्षकों का आपको 28,660 और 27,820, जो 2003 में शिक्षा मित्र हैं उनका 28,660 है और जो 5-6 वाले हैं उनका 27,820 ही है। और 28 जिनका 660 होगा आपका, इनका DA हो जाएगा 10,890 और 1146 4% HRA और मेडिकल 1000 हो जाएगा, 41,696 रुपया ग्रॉस पे हो जाएगा और EPF कटने के बाद आपका एक हो जाएगा 39,896 रुपया टोटल इनके खाते में क्रेडिट होगा। इसके बाद 29,530 आपको ये वैसे शिक्षक हैं जो सेवा पूर्व प्रशिक्षित है, उनका मूल वेतन होगा 29,530 रुपया और 11,221 रुपया DA हो जाएगा।
1181 रुपया आपका HRA हो जाएगा, मेडिकल 1000 हो जाएगा, ग्रॉस पे हो जाएगा 42,932 रुपया, EPF हो जाएगा 1800 रुपया। टोटल कटने के बाद 41,132 रुपया इनके खाते में क्रेडिट होगा। तो इस तरह आपको बता दें कि ये सभी नव प्रशिक्षित शिक्षकों तथा 2003 से 16 तक के सभी शिक्षकों का 38% DA पर ये सैलरी हो गया। इसके बाद हम 8% HRA पर बता देंगे कि कितना होगा और स्नातक ग्रेड शिक्षकों का भी कितना होगा। टोटल जानने के लिए चैनल पर बने रहे। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।